कोल्हापुर नाम के गाँव में पायल नाम की लड़की रहती थी। वो बहुत सीधी सादी और शांत स्वभाव की थी। उसके सर पर बाल नहीं थे। गाँव की लड़कियाँ पायल से बिल्कुल भी बात नहीं करती थी। वो हमेशा उसे चिढ़ाती रहती थी। पायल के लिए कोई अच्छा रिश्ता नहीं आ रहा था, जिसकी वजह से उसके माता-पिता भी बहुत परेशान रहा करते थे। एक दिन पायल की माँ पायल के पिता से कहती है,
देखिए जी, गांव में पायल की उम्र की लड़कियों की शादी हो रही है, पर हमारी पायल को कोई अच्छा रिश्ता नहीं आ रहा। सब उसके गंजेपन को देखकर चले जा रहे हैं।
अरे अब हम कर भी क्या सकते हैं? हमने सारी दवाइयाँ, जड़ी बूटियाँ, बड़े से बड़े डॉक्टर को भी दिखाया। हमारी बेटी की किस्मत में जो लिखा है वही तो होगा। ये सुनकर पायल की माँ एकदम से रोने लगती है। वहीं पास में खड़ी पायल ये सब सुन लेती है और उदास होकर बाहर चली जाती है। रास्ते में एक बूढ़ा आदमी कंघी बेच रहा था। गर्मी बहुत थी।
कंघी ले लो कंघी, दस रुपए की कंघी, आओ आओ कंघी ले लो कंघी।
गर्मी बहुत होने की वजह से वो बूढ़ा आदमी प्यास के मारे वहीं बैठ जाता है और पानी मांगने लगता है। सब लोग उधर से गुजर रहे थे, पर कोई भी उस बूढ़े आदमी की मदद नहीं कर रहा था। ये देख पायल भागते हुए जाकर वहीं पास के घर से पानी मांगकर बूढ़े आदमी को पिलाती है।
बाबा, आप थोड़ी देर आराम कर लो, मैं आपकी मदद करती हूँ। मैं आपकी सारी कंघियाँ बेच दूंगी।
तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटा।
पायल कंघी बेचने लगती है।
आइए आइए, कंघी ले लीजिए, दस रुपए की कंघी, रंग बिरंगी कंघी ले लीजिए।
ये सुनकर वहां कुछ लड़कियां जमा होती हैं और पायल का मजाक उड़ाने लगती हैं।
अरे देखो देखो दोस्तों, ये चमत्कार, गंजी चली कंघी बेचने। अरे जिसके सर पर बाल नहीं वही चली दूसरों के बाल संवारने। <laughs> अरे चलो गंजी को ऐसे ही खुश होने दो, हमें क्या, चलो चलते हैं।
लड़कियां हंसकर वहां से चली जाती हैं। पायल उदास हो जाती है और रोने लगती है कि तभी बूढ़ा आदमी उसे एक कंघी देता है। पायल उसे देखकर बूढ़े आदमी से कहती है,
आप भी मेरा मजाक उड़ा रहे हो क्या? मेरे सर पर बाल नहीं है, मैं गंजी हूँ।
ये मामूली कंघी नहीं है, ये एक jadui kanghi है। इस कंघी के इस्तेमाल से काले, घने और लंबे मुलायम बाल उगेंगे। तुम सबकी मदद कर सकती हो। तुम एक नेक दिल लड़की हो, इसलिए मैं तुम्हें ये कंघी दे रहा हूँ।
पायल कंघी लेकर खुश हो जाती है और बूढ़े आदमी को धन्यवाद कहकर वहां से चली जाती है। वो सीधे अपने कमरे में जाकर आईने के सामने खड़ी होकर कंघी करती है। जैसे ही वो कंघी करती है, उसके सर पर बाल उगाते हैं। वो बहुत ही खूबसूरत हो जाती है। कमरे से बाहर आती है। पायल के माता-पिता पायल को देखकर आश्चर्यचकित हो जाते हैं।
बेटी, तुम्हारे इतने घने बाल कैसे आ गए? और वैसे भी तुम कितनी खूबसूरत लग रही हो, कहीं किसी की नजर ना लग जाए।
गांव के सारे लोग पायल के बालों को देखकर आश्चर्यचकित होते हैं। ये देख उसकी पड़ोसन एक दिन चुपके से उस कंघी को चुरा लेती है और वो उस कंघी को लेकर अपने घर जाती है और उस कंघी से अपने बाल करती है। उसके सारे बाल टूट जाते हैं और वो गंजी हो जाती है और वो रोते हुए उस कंघी को लाकर और पायल से माफी मांगकर उसकी कंघी उसे वापस करती है।
पायल, मुझे माफ कर दो, मैंने लालच में आकर तुम्हारी कंघी चुरा ली थी। मुझे माफ कर दो पायल, ये लो तुम्हारी कंघी।
पायल अपनी कंघी वापस पाकर बहुत खुश हो जाती है।
किसी गांव में रामू नाम का आदमी अपनी पत्नी सुशीला के साथ रहता था। वो खेती बाड़ी करके घर का गुजारा करता था। रामू के पास टमाटर का खेत था। वो उसके से टमाटर उतारता और बाजार में बेचता था। दुकानदार रामू से एक किलो टमाटर दस रुपए में खरीदे थे। रामू बहुत मेहनत करता था, लेकिन उसका लाभ बहुत कम होता था। घर का गुजारा भी बहुत मुश्किलों से हो रहा था। रामू सोचते सोचते जा रहा होता है तो रास्ते में उसको एक परी नजर आती है। परी कैद में थी, रामू उसकी मदद करता है। परी ने रामू को jadui टमाटर एटीएम मशीन दी। रामू उस एटीएम में टमाटर डालता है और उस एटीएम को बाजार में लगा देता है। लोग उस एटीएम में पैसे डालते हैं और टमाटर निकल आते हैं। आप रामू बहुत खुश था, क्योंकि उससे बहुत ज्यादा मुनाफा हो रहा था। अब रामू और इसकी पत्नी खुशी खुशी जिंदगी गुजारने लगे।